हेलो दोस्तों, नमस्कार। agriculture study center में सभी दोस्तों का स्वागत है। BscAgriculture से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। आज इस वीडियो में BscAgriculture six semester beneficial insect and pest of horticultural crop and their management से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो शुरू करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है, कितने श्रमिक मधुमक्खियां लगभग एक किलोग्राम शहद बनाती हैं? तो ग्यारह हजार मधुमक्खियां एक किलो शहद का निर्माण करती हैं। एक रानी एक दिन में कितने अंडे दे सकती हैं? तो दो हज़ार अंडे दे सकती हैं। एक रानी मक्खी की अधिकतम आयु कितनी होती है? तो पाँच वर्ष। अगर ऐसे ही पूछी जाए तो दो से पाँच वर्ष इनकी जीवन काल होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खी के कितने पंख होते हैं? तो मधुमक्खी के चार पंख होते हैं। लाख कीट किस परिवार से संबंधित होता है? तो केरेडी परिवार से होता है। सेंट्रल सिल्क बोर्ड कहाँ स्थित है? तो ये बेंगलोर में स्थित है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाख कीट किस महाद्वीप का निवासी है? तो ये एशिया महाद्वीप का निवासी है। रेशम कीट की घरेलू प्रजाति कौन सी है? तो बॉम्बेक्स मदरीना प्रजाति है। भारत में मधुमक्खी पालन कब और कहाँ शुरू हुआ था? तो अठारह सौ बयासी में बंगाल में शुरू किया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक साल में लाख कीट कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं? तो दो पीढ़ियाँ पाई जाती हैं। फ्लेटुला जाइल जाइलोस्टिला वैज्ञानिक नाम किसका है? तो डायमंड बैक मॉथ का है। नेक्स्ट है, मेलन फ्रूट फ्लाई अंडे कहाँ देती है? तो फल के अंदर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तने के चारों तरफ पॉलीथीन सीट या चिपकने वाले बैंड लगाना किस कीट का नियंत्रण होता है? तो आम का फुक्का रोग का नियंत्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फल कीट का अंतर्राष्ट्रीय महत्व होता है? तो आम का फल मक्खी कीट का अंतर्राष्ट्रीय महत्व होता है। सफ़ेद गिटार की एक वर्ष में कितनी पीढ़ियाँ पाई जाती हैं? तो चार पीढ़ियाँ पाई जाती हैं। कपास के माहू का कुल होता है? तो एफिडेडी होता है। Very important question. Next question है, पोलूविटाल एक भयानक कीट पीट होता है तो काली पीटर का होता है, काली पीपर का होता है। बिहार बालदार सूंडी का कुल होता है तो नोगडीडी होता है। नेक्स्ट है, फल मक्खी की क्षतिकारक अवस्था होती है तो मैगट होती है। मैगट इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Institute of Natural Resin and Gums का मुख्यालय कहाँ है? तो ये रांची में स्थित है। लाख कीट में कौन सी ग्रंथि लाख का स्रावण करती है? तो रेजिन ग्रंथि के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाख कीट के वैज्ञानिक नाम होते हैं तो केरिया लक्का, लेसीफर लक्का और टेकडिया टाकरडिया लक्का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाख कीट का गण होता है तो हेमीपटेरा होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाख कीट किस प्रकार के अंडे देती है? तो निषेचित और अनिषेचित दोनों प्रकार के अंडे देती है। लाख कीट में किस प्रकार का जनन पाया जाता है? तो अंड सजीव प्रजाता का पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक सर्वाधिक लाख उत्पादन करने वाली फसल होती है तो रंगीनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च क्वालिटी का लाख उत्पन्न करने वाली फसल कौन सी होती है? तो कुसमी होती है। लाख प्राप्त होता है तो मादा कीट से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एरियोसोमा लेनिजिनेसम एक भयंकर कीट पीड़क है तो ये सेब का होता है। आम के पेड़ के तने के चारों ओर ग्रीस बैंडिंग को नियंत्रित करने के लिए लिए आवश्यक है तो मैंगो मिलीबग होता है, मैंगो मिलीबग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों की किस फाइलम में वर्गीकृत किया गया है? कीटों को किस फाइलम में वर्गीकृत किया गया है? तो आर्थ्रोपोडा वर्ग में किया गया, फाइलम में किया गया है। मधुमक्खी कॉलोनी में अधिशेष शहद कहाँ संग्रहित करती हैं? तो ब्रूड नेस्ट के ऊपर करती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर मधुमक्खी ड्रोन के विकास में कितना समय लगता है? तो चौबीस लगता है, चौबीस दिन। एक श्रमिक मधुमक्खी गर्मियों में कितने समय तक जीवित रहती है? तो लगभग दो माह तक जीवित रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम कीट उत्पादन में प्रमुख गतिविधि कौन सी है? तो रेशम कीट के लिए खाद्य पौधों की खेती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराग मुख्य रूप से किससे मिलकर बनता है? तो प्रोटीन से मिलकर बनता है।
वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।